हेलो फ्रेंड्स, मैं हरे राम कुमार आप सभी का बहुत स्वागत करता हूं HI-Tech HALDHAR में। दोस्तों, हमने जो पढ़ चुका है पहले के पूरे क्रॉप करवा चुके हैं आपको, ट्रॉपिकल का सारा fruits हो चुका है। जैसे आप आम की बात करो, केला की बात करो, पपीता की बात करो, जितने भी आपके ट्रॉपिकल के fruits थे वो मैंने किया। सब ट्रॉपिकल्स का भी सारे फ्रूट लगभग हमने करवा चुका हूँ। और ये आज हम पढ़ेंगे लास्ट फ्रूट है सब ट्रॉपिकल का, जिसका नाम है CITRUS ग्रुप। CITRUS FRUIT को ही ग्रुप कहते हैं, CITRUS ग्रुप यानी कि बहुत सारे CITRUS फलों का एक ग्रुप बनाया गया जिसको हम कहते हैं CITRUS ग्रुप। ये सारे जो फ्रूट हमने पढ़ा ये हमारे ऐप पे उपलब्ध है। HI-Tech HALDHAR को आप डाउनलोड कर सकते हैं, वहां पे जाके आप पढ़ाई कर सकते हो। तो CITRUS यानी कि CITRUS ग्रुप का मतलब क्या सर, CITRUS ग्रुप में बहुत सारे CITRUS फल है? तो हाँ, बहुत सारे CITRUS फल है। कुछ कॉमन चीज इसमें आपको बराबर मिलेंगे, जैसे कूल मिलेगा तो कूल इसका रूटेसी मिलने वाले हैं आपको कॉमन। अगर मैं फल प्रकार की बात करूं तो हेस्पेरिडियम ये कॉमन मिलेंगे, इसमें सारे में बार बार नहीं पढ़ना है। गुणसूत्रों की संख्या की बात करूं तो टू एन बराबर अट्ठारह आपको कॉमन मिलेंगे। अब हम बात करते हैं इस CITRUS ग्रुप में कौन-कौन से फलों के बारे में आपके सिलेबस में दिया गया है। तो वो है सबसे पहले संतरा, इंग्लिश भी लिखा हुआ है Mandarin. फिर बात करूं मौसमी की, फिर है नींबू जिसको कागजी नींबू आप बोलते हो, उसके बाद Lemon, उसके बाद स्वीट Lime, उसके बाद महानींबू और लास्ट में है चकोतरा। CITRUS ग्रुप के अगर सबसे बड़ा फल की बात करूं तो ये है Pummilo यानी कि चकोतरा के बारे में। तो ये हमारे हो गए कुछ <clears throat> फ्रूट क्रॉप किसका, CITRUS का। तो ये बहुत सारे फल हैं और एक ही फैमिली में है, इसको हम बोलते हैं CITRUS ग्रुप। देखते हैं कौन-कौन है। सबसे पहले बात कर रहा हूं संतरा यानी कि Mandarin के बारे में। और दूसरा इसके बगल में जैसे बहुत सारे लड़के ना, जब मैं खुद जब पढ़ता था तो आइडेंटिफाई नहीं करता था यार Lemon क्या है, एसिड Lime क्या है, महानींबू क्या है, चकोतरा क्या है, केवल रटते जाते थे। तो सबसे पहले आइडेंटिफिकेशन आपको करवा रहा हूं भाई, ये ये फल है, इसके बारे में हमें पढ़ना है और कुछ रूट स्टॉक के बारे में भी हम बात करने वाले हैं। संतरा की बात करें तो संतरा और मौसमी आप देख चुके हो, इनमें बेसिक अंतर क्या होता है। बेसिक अंतर है दोस्त इसके छिलके का, यानी इसमें होता है लूज स्किन। क्या होता है? Loose skin. इसको आसानी से आप क्या कर सकते हो, हटा सकते हो। और जब आसानी से हटाओगे तो ये कुछ इस तरह के मिलते हैं, इसको बोलते हो सेगमेंट।
क्या बोलते हैं इसको? सेगमेंट। और जब मौसमी की बात करूं तो इसके छिलके जो टाइट स्किन होते हैं, T I G H T, tight skin. तो ये बेसिक डिफरेंट है प्रैक्टिकली कि ये टाइट स्किन होते हैं और ये क्या होता है दोस्त, लूज स्किन होते हैं। तो ये आपने अंतर देखा, बाकी हम बाद में इसका डिटेल पढ़ने वाले हैं। अब हम बात कर रहे हैं नींबू, जिसको बोलते हो आप एसिड Lime. एसिड Lime आपने देखा होगा, इसको निचोड़ के आप सब्जियों में मिलाते हो, दाल में मिलाते हैं, तो ये क्या है आपका एसिड Lime. और नेक्स्ट इसी के जैसा देखो आप, ये क्या है Lemon. पर Lemon में ये जो भाग है, ये भाग, ये क्या है, थोड़ा सा थिक है, ये आपने देखा होगा, ये थोड़ा सा मोटा है, तो ये है Lemon. ये आपने देखा, ये क्या है Lemon, और ये क्या है नींबू, जो आप डेली यूज करते हो। नेक्स्ट हम बात कर रहे हैं स्वीट Lime क्या है, तो ये है आपका स्वीट Lime और ये है महानींबू, जिसको कहते हैं Grapefruit. जानते हो ये महानींबू जो है, एक्चुअल में महानींबू और Pummilo में ज्यादा अंतर नहीं है। जैसे मैं आपको दिखा रहा हूं, ये Pummilo सबसे बड़ा फल मैंने क्या बोला था, Pummilo है, जिसको बोलते हो चक, चकोतरा। तो चकोतरा जो है ये एंसिस्टर ऑफ Grapefruit, यानी इसका पूर्वज कौन है, पूर्वज है ये वाले, पूर्वज है ये, और इसको क्या बोलते हैं, महानींबू, यानी कि Grapefruit. तो Grapefruit आपने पहली बार देखा तो यार ये है Grapefruit. मैं पढ़ाते चला जाता और फिर बताता नहीं, इसको बोलते हैं फॉरबिडन फ्रूट भी, नाश्ते का फल, ब्रेकफास्ट फ्रूट। ये आता है ब्रेकफास्ट फ्रूट, किसको बोलते हैं, ब्रेकफास्ट, ब्रेकफास्ट फ्रूट किसे कहते हैं, तो ये बोलते हैं दोस्त किसको, महानींबू को। तो ये महानींबू, इसी महानींबू से बना है क्या, देखो ये, ये क्या है, चकोतरा। और चकोतरा में सेगमेंट देखो कितने बड़े हैं, इतने बड़े ऐसे लिए जाते हैं। तो ये इसका सेगमेंट, सबसे बड़ा सेगमेंट अगर पूछा जाए, ये एक एक क्या कहलाता है, इसका सेगमेंट क्या कहलाएगा, सेगमेंट। और ये पूछेगा, ये पूछा हुआ प्रश्न है कि जो चकोतरा होता है वो एंसिस्टर किसका है, तो एंसिस्टर है किसका, Grapefruit का। Grapefruit से क्या बना है, Pummilo, चकोतरा। और सबसे बड़ा आपको दिख रहा होगा ये क्या है, चकोतरा। तो हमने छह के बारे में पढ़ा, संतरा को आपने देख लिया, मौसमी को देख लिया, नींबू को देख लिया, उसके बाद Lemon को देखा, स्वीट Lime को देख लिया, Grapefruit को देखा, और उसके बाद क्या देखे हम, Pummilo, यानी सात फ्रूट को हमने देखा।
अब हम बात करते हैं कि अगर कोई टीचर आपको CITRUS में बात करे रंगपुर Lime, अच्छा सर ये काफी नहीं था, कुछ और आ रहे हैं, हाँ और आ रहे हैं। जैसे आपसे टीचर अगर बोल दिया जाए शब्द कि रंगपुर Lime क्या है, रंगपुर Lime, तो जैसे आपने संतरा देखा ना, एक तरह के फल है और उसके पेड़ होते होंगे, सेम इसी तरह से रंगपुर Lime का भी क्या होता होगा, एक पेड़ होता होगा। मैं बोलूं करना खट्टा, करना खट्टा, या मैं बोलूं रफ Lemon, रफ Lemon, जाटी खट्टी, इसको क्या बोलते हैं, जाटी खट्टी। रफ Lemon, रफ है तो रफ का मतलब इसका सरफेस भी क्या होगा, रफ, खुरदरा होंगे, रफ Lemon. अब मैं बोलूं ताहती Lime, ताहती Lime, ये सब शब्द आपको सुनना पड़ेगा, इसीलिए मैंने एक बार आपके कानों में भर रहा हूं कि भाई ये सब शब्द नजरों में आ जाना चाहिए। हाँ भाई ये सब सुना हूं कहीं। अगर मैं बोलूं सिट्रॉन, सिट्रॉन, अच्छा तो भी ये आपको आना चाहिए, ये रूट स्टॉक है। अब मैं बोलता हूं ट्राइफोलिएट Orange, ये पूछा हुआ प्रश्न है, ट्राइफोलिएट Orange, तो ये भी एक रूट स्टॉक है। अभी तो आप इतना ही ध्यान देना, trifoliate orange, Rangpur lime, करना खट्टा, रफ Lemon, ताहती Lime, सेट्रॉन, ट्राइफोलिएट Orange. और एक और लास्ट में हम बात कराएं करेंगे, बौना रूट स्टॉक है जिसका नाम है फ्लाइंग, फ्लाइंग ड्रैगन, ड्रैगन। ये सब JET फेट में तो आने वाला नहीं है, पर आप जेआरएफ की तैयारी कर रहे हो तो थोड़ी सी आप डिटेल पढ़ें, आप नेट की कोई तैयारी कर रहे हो तो आपके लिए ये कंफर्टेबल होगा कि रंगपुर Lime एक नाम है सर, वो भी किस में आएगा, CITRUS ग्रुप में। 31 क्रॉप हम पढ़ते हैं, 7 उधर बात किया, 8 9 10 11 12 13 14, यानी 14 15 की हम बात करेंगे केवल। और 15 की बात तो अभी हमने कहाँ करूंगा, दो और करेंगे किन्नों में, किन्नों में करेंगे किंग लीफ और बिल्लो लीफ, ये भी लिख देता हूं। अगर आपको थोड़ा सा लगे नहीं सर एक इंट्रोडक्शन बताओ कि यार क्या क्या होते हैं, तो किंग लीफ भी एक CITRUS FRUIT का नाम है, willow leaf, sorry king leaf यहां पे आना चाहिए, K I N G, king leaf और विलो लीफ, बिलो लीफ। तो इतने हमने बात किया 16-17 CITRUS FRUIT के बारे में, आपको हमने एक नाम लिया केवल, इन सबको मिला दिया जाए तो ये कहलाता है CITRUS ग्रुप। ये आपने देख लिया। अब हम बात कर रहे हैं जो आपको समझाना है, ये यहां से आ जाते हैं दोस्त, क्या-क्या समझाना है जरा देखते हैं।
कि फलों के बारे में हमने बात किया, रूट स्टॉक का नाम सुनाया केवल। सर्वोत्तम रूट स्टॉक अगर पूछा जाए नींबू वर्गीय का तो कौन है? रंगपुर Lime. और रूट स्टॉक के वीडियो में मैं ये पढ़ा चुका हूं, इसलिए यहां पे ज्यादा डिस्कस नहीं करेंगे रूट स्टॉक के। रूट स्टॉक जनरल आप फ्रूट में देख सकते हो हमारा वीडियो। केवल यहां इंपॉर्टेंट क्या है कि कोई भी रूट स्टॉक को डेवलप करने के लिए, किसी भी रूट स्टॉक को डेवलप करने के लिए प्रोपगेशन जो होता है वो किसके द्वारा होता है दोस्त? सीड के द्वारा। स्टार लगा लेना, यही इंपॉर्टेंस है बीजों के द्वारा प्रवर्धन का, कि आप रूट स्टॉक जब बनाओगे तो आपको मस्तिष्क में आना चाहिए कि वो प्रोपगेशन किसके द्वारा करोगे आप, सीड के द्वारा। नहीं तो आप तो रटते हो कि संतरा और मौसमी का प्रवर्धन टी बडिंग करते हैं, किसके द्वारा करते हैं? Tea budding. लेकिन अब हमें आज थोड़ा सा बात करना है रूट स्टॉक, क्योंकि इतने नाम है रूट स्टॉक, और रूट स्टॉक के बारे में आप जानोगे नहीं तो आपके दिमाग में कंफ्यूजन आते रहेंगे कि रूट स्टॉक होता क्या है। <clears throat> तो ये एक इमेज आप देखो जो सर्वोत्तम रूट स्टॉक है, किसका है? रंगपुर Lime का। पहले मस्तिष्क में आना चाहिए, अच्छा सर रंगपुर Lime में भी लगते हैं फल? हाँ लगते हैं। मैं खुद की अपनी कहानी बताऊं कि जब सबसे पहले मैं आरसीए में आया था तो ऐसा ऐसा ये फल लगे हुए थे और इसको कोई कीमत देता नहीं था। हमें लगा यार हम लोग तो गरीब आदमी थे, इसको हम और एक लड़का और ICAR से आए थे श्याम सिंह, ये दोनों बैग में इसको भर के <clears throat> TSB hostel ले आया। अब इसको जब खाना शुरू किया, एकदम दरवाजा वरवाजा बंद करके कि कोई देखे नहीं, खाना शुरू किया, इतना खट्टा लगा वापस जाके वहीं छोड़ना पड़ा। उसके बाद फाइन भी और लग गए फालतू में कि चोरी किए हो डिपार्टमेंट से। तो ये पता नहीं था कि ये है मूल ब्रंत और इसको खाते नहीं है, इसका उपयोग कहीं और करते हैं, जो हम बात बाद में करेंगे कि प्रोपगेशन में किस तरह से करते हैं। पर आपके नजरों में ये देना जरूरी था कि रंगपुर Lime में भी क्या लगते हैं, फल लगते हैं। और जैसे मौसमी का पेड़ होता है, संतरा का होता है, वैसा ही ट्री इसका भी होता है, किसका? रंगपुर Lime का। <clears throat> अगला जो इमेज दिखा रहा हूं, अगर बीजों के द्वारा करोगे तो इस तरह के ये दिख रहे होंगे आपको, ये रूट स्टॉक डेवलप किया जाता है, बनाया जाता है। रूट स्टॉक क्या किया जाता है, इसका डेवलप किया गया। अब इस पे होंगे प्रवर्धन। प्रवर्धन वाले टॉपिक में हम डिटेल पढ़ चुके हैं कि रूट स्टॉक क्या होता है, संकुर क्या होते हैं, सियोन क्या होते हैं, यहां पे वो डिस्कस करेंगे नहीं, केवल बता रहा हूं कि ये रूट स्टॉक आपको बनाया गया। अब हम देखते हैं कि इनमें से रफ Lemon कैसा होता है। तो दो रूट स्टॉक को हमें देखना है, कौन कौन, एक तो रंगपुर Lime का और दूसरा कौन देखेंगे दोस्त, रफ Lemon. तो रफ Lemon अगर रफ देखो ये Lemon है ना, पर अब आपके दिमाग में यार एक बार देखा, अच्छा सर ये रफ Lemon है, छूने से कैसा लगेगा? रफ लगेंगे, खुरदरा लगेगा ये, तो ये रफ Lemon है। इसे जाटी खट्टी भी बोलते हैं। जाट लोग ऐसे भी क्या होते हैं? रफ होते हैं, आप जानते हो रफ। तो ये कहां लगाया जाता है? ये ज्यादा उपयोग हम करते हैं रफ Lemon का किन्नों के साथ। किसके साथ करते हैं? किन्नों के साथ। इसका जो रूट स्टॉक का उपयोग ज्यादा करते हैं, और यही प्रश्न पूछता है किसके साथ? किन्नो। और किन्नो सबसे ज्यादा राजस्थान में कहां है दोस्त? पंजाब में। तो इस तरह से भी प्रश्न कर सकते हो कि पंजाब में ज्यादा रूट स्टॉक कौन लगाते हैं, तो वो लगाते हैं किन्नो। और राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में गंगानगर, तो गंगानगर में भी कौन सा ज्यादा उपयोग करते हैं? Rough lemon. तो ड्राई एरिया की अगर मैं बात करूं तो ड्राई एरिया में ज्यादा उपयोग होने वाले कौन है? Rough lemon. ये आप रफ Lemon का एक इमेज देख रहे हो। अब हम बात करते हैं कि सर ये रूट स्टॉक डेवलप कैसे होता है। तो सबसे पहले हमने बात किया था किसी भी रूट स्टॉक को डेवलप करने के लिए, विकसित करने के लिए आपको CITRUS की सीड की आवश्यकता होंगे। हाँ या ना? कर चुका हूं बात। सबसे पहले आपको क्या चाहिए? CITRUS का सीड। तो CITRUS का सीड हमने लिया। इस सीड को चाहे आप प्रो ट्रे में डेवलप कर ले, जहां आपकी इच्छा है। नर्सरी मैनेजमेंट अलग एक टॉपिक है जो हम डिस्कस करेंगे आपके साथ कि उसमें वर्मी कंपोस्ट कितना रखते हैं, वर्मिकुलाइट्स कितने रखते हैं, वो बाद की बात है। पर लाइट कितने उपयोग करेंगे तो वो यहां पे डिस्कस नहीं करेंगे। तो इस CITRUS से हमने डायरेक्ट बता दिया आपको क्या कि हमने जब सो किया तो इसका बना क्या? CITRUS सीडलिंग। ये, ये क्या कहलाता है? सीडलिंग। ये क्या कहला रहा है? सीडलिंग। आपको ये, ये दिख रहा होगा वर्मी कंपोस्ट ये डाला हुआ है, एफ वाई एम डाला हुआ है, चलो ये मिला उला के बनाया हूं, इस पे आपको क्या दिख रहा है? सीडलिंग। अब हम बात कर रहे हैं कि CITRUS रूट स्टॉक डेवलपमेंट, ये रूट स्टॉक इसका सीडलिंग क्या हो रहे हैं? डेवलप हो रहे हैं। दूसरा इमेज ही दिखा रहा हूं अगेन, ये भी किसका है? CITRUS सीडलिंग का। तो आपको एक आइडिया बनेगा यार, रूट स्टॉक जब हम प्रोपगेशन करते हैं, ग्राफ्टिंग करते हैं, बडिंग करते हैं, तो उसके लिए रूट स्टॉक की आवश्यकता होते हैं। और उस रूट स्टॉक की आयु जो होना चाहिए एक से डेढ़ साल होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? एक से डेढ़ साल। और इसकी मोटाई जो होनी चाहिए पेंसिल के थिकनेस का। प्रोपगेशन के लिए किसी भी प्लांट की मोटाई कितनी होनी चाहिए? पेंसिल के थिकनेस के जैसा। अगर आप ज्यादा मोटा ये रूट स्टॉक लोगे तो वो ज्यादा सक्सेस नहीं होंगे। उसको बोलते हैं ग्राफ्ट इनकम्पेबिलिटी, यानी जो ग्राफ्टिंग किए हैं वो आपका असफल हो गया, सफल नहीं हुआ। तो इसकी मोटाई क्या रखना है अपने को? पेंसिल थिकनेस। तो पेंसिल थिकनेस अपने को रखेंगे।
यहां पे बहुत सारे रूट स्टॉक आपको दिख रहे होंगे, दिख रहा है ना। इस पोलोथीन से निकाल के भी हमने बोला नहीं सर एक तो और ऐसा स्लाइड मस्त लाओ, और इसकी मोटाई आप देखो, ज्यादा मोटा नहीं है ना, तो ये रूट स्टॉक आप खरीद के नर्सरी से ला सकते हैं। अगला जो पॉइंट है, यहां और अच्छी इमेज आपके लिए उपलब्ध किया गया, ये भी क्या है दोस्त, रूट स्टॉक। और इसकी आयु कितने लेंगे, एक साल। अब आपके दिमाग में आया होगा कि सर रूट स्टॉक की आयु ये, लेकिन बहुत सारे लड़के, इवन मैं भी बीएससी तक समझता था कि रूट स्टॉक सपोज that ये है, रंगपुर Lime का रूट स्टॉक आपको दूर से दिख रहा है, अच्छा ये रंगपुर Lime का रूट स्टॉक है। हम लोग क्या समझते थे, इसी पेड़ को काट करके देखो इसके कितने फल नीचे यूं ही बिखरे हुए हैं, पर यही संतरा रहता तो एक संतरा यहां बचता नहीं, सब ले जाते। पर ये रूट स्टॉक है बेचारे, देखो इतने फल गिरे हुए हैं, कोई ले जाने वाला नहीं, क्योंकि खाओगे तो खा नहीं पाओगे। तो ये रूट स्टॉक हम क्या सोचते थे, इसी को यहां से कट कर देते हैं और ऊपर से सियोन जोड़ देते हैं, यानी ये पेड़ को कट कर दिए ऐसा, ऊपर से दूसरा पेड़ लाके जोड़ दिए, ऐसा हमारा मानना था। ये क्या हो गया, रूट स्टॉक हो गए दोस्त, और ये वाले क्या हो गए, सियोन। ये प्रोपगेशन के हमने तीन वीडियो बना चुका हूं, उसमें बहुत अच्छा डिटेल में समझा चुका हूं रूट स्टॉक क्या होते हैं, सियोन क्या हो सकते हैं, यूट्यूब पे भी डाला है, आप देख सकते हो। तो आपने समझ गया कि ये है रूट स्टॉक फ्रूट ट्री, पर ये क्या हमारे प्रोपगेशन में उपयोग होंगे, नहीं होंगे। केवल इसको क्यों डेवलप किया जाता है, ताकि इससे बीजों को इकट्ठा कर सके। और इसी बीज को इकट्ठा करने के बाद दो, सबसे पहले बीज, उसके बाद क्या, सीडलिंग, और उसके बाद इस तरह के सीडलिंग बनेंगे। अब ये हो गया आपका तैयार रूट स्टॉक, जिसे हम बेच सकते हैं। और इस रूट स्टॉक का उपयोग अब कैसे करोगे, ये रूट स्टॉक एक आपने खरीद के ले आया, इसका नीचे के भाग आप कट कर लोगे, सही है, नीचे के भाग कट कर लिए, पेंसिल थिकनेस यही मोटाई, और ऊपर से कोई संकुर ले आएंगे जिसको आप बोलते हो सियोन, और ये आपने जोड़ दिया। तो ऊपर वाले क्या था बताओ, ऊपर वाले सियोन और नीचे वाले ये क्या है, रूट स्टॉक, रूट स्टॉक। और ये कौन सा प्लांट बन गया दोस्त, यही बन गया आपका ग्राफ्टेड प्लांट। कैसा प्लांट बन गया, ये बन गया आपका ग्राफ्टेड प्लांट। समझ में आया कुछ? रूट स्टॉक के बारे में देख लिया आपने। CITRUS को क्यों CITRUS ग्रुप कहते हैं ये भी आपने देखा। सोलह आपने नाम सुना किसका, CITRUS FRUITS का। अब हम बात करते हैं इसके ओरिजिनल कहानी के बारे में। ये हुआ केवल इसका बेसिक इंट्रोडक्शन, सही बात है। चले आगे बढ़ें। अब हम बात करते हैं जो अपना टॉपिक है नींबू वर्गीय फल के बारे में। अगर गुणसूत्र की बात करूं, जो जो कॉमन पॉइंट है वो हम कॉमन लेंगे, तो गुणसूत्रों की संख्या इसमें कितना है, 18। अब 18 आपने किसका किसका पढ़ा जरा बताना। 18 आपने पढ़ा था किसका? पपीता का। 18 आपने पढ़ा किसका? कोल क्रॉप का। तो कोल क्रॉप में आपने बताया सर कोल क्रॉप में भी फलों की सब्जियों की संख्या आपने कितना बोला? 7। चाहे फूल गोभी बोले, पत्ता गोभी बोले, गांठ गोभी बोले, ब्रूसलस स्प्रॉट बोले, नॉल केल बोले, ब्रोकली बोले, इन सब की क्रोमोजोम की संख्या कितना है? 18। और यहां पे नींबू वर्गीय में CITRUS ग्रुप में आपने अभी चाहे देखो एक बार प्रश्न कैसा आया मैं बताता हूं। जब आप यूपीएससी की एग्जाम दोगे फॉरेस्ट्री जो होता है ना, उसमें आईएफएस इंडियन फॉरेस्ट सर्विस की बात करें तो उसमें हमें पूछा था ताहती Lime के क्रोमोजोम की संख्या। किसका पूछा है? ताहती Lime. लेकिन अब लड़के को पता ही नहीं यार ये कौन सा फल है ताहती Lime. अगर पूछा जाए सिट्रॉन के क्रोमोजोम की संख्या तो आप गलत करोगे। इसीलिए हमें इंट्रोडक्शन में सारे CITRUS के नाम बताना आवश्यक था कि एक बार नाम तो बता दूं आपको, चाहे वो Pummilo पूछ ले, सिट्रॉन पूछ ले, ताहती Lime पूछ ले, ट्राइफोलिएट Orange पूछे, फ्लाइंग ड्रैगन पूछ ले, किन्नो पूछ ले, किंग लीफ पूछ ले, बिल्लो लीफ पूछ ले, इन सब की क्रोमोजोम की संख्या कितने होंगे दोस्त? तो 18 क्रॉप अगर आपने देखा और इनकी क्रोमोजोम की संख्या 18, 18 7 25 और एक 26 क्रॉप आपके याद हो गए जिसमें क्रोमोजोम की संख्या कितने हैं? 18। सही है। अब हम कूल की बात करें तो इसका कूल क्या है? रूटेसी। और रूटेसी हमने एक का और बताया, वो बताया था किसका? बेल का। सही है। और बेर का बताया था रैमनेसी, बेरहम, याद करवाया था ना। तो नींबू वर्गीय का रूटेसी और बेल का रूटेसी, और बेर का होता है रैमनेसी, और गुलाब का होंगे रोजेसी। ध्यान रखना ये गुलाब का क्या होगा? रोजेसी। अब हम फल प्रकार की बात करें तो हेस्पेरिडियम, पहले भी बात कर चुका हूं हेस्पेरिडियम क्या है, अभी और बात करेंगे। खाने योग्य भाग, इडेबल पार्ट, कौन सा भाग इसका खाते हैं? अगर इसका इंग्लिश में लिखूं तो इस तरह के होते हैं इडेबल पार्ट। इसका इंग्लिश का भी पीडीएफ आपको डिटेल में भेज दिया जाएगा। हमेशा मैं क्या सारे वीडियो अगर यूट्यूब पे डाल दूं तो ऐप वाले लड़के शिकायत करते हैं कि सर सारे आप यूट्यूब पे डालते हो, इसलिए मैं कम डालता हूं। फ्रूट क्रॉप मैं लगभग पढ़ा चुका हूं, टेम्परेट फ्रूट केवल दो बाकी हैं, वो एप्पल और पियर करा चुका हूं, और प्लासेंट ई प्लांटेशन क्रॉप भी हम शुरू करने वाले हैं जिसमें नारियल पढ़ेंगे, कॉफी पढ़ेंगे, टी पढ़ेंगे, ऑयल पाम के बारे में पढ़ने वाले हैं।
अब यह नॉन क्लाइमेट्रिक है क्योंकि यह खट्टा होता है। कैसा होता है? खट्टा। खट्टा हो या कड़वा हो तो आप क्या बोलोगे? ये तो नॉन क्लाइमेट्रिक है। तो ये बेसिक पॉइंट आपको पता है। यहां से फल प्रकार आपको इंपॉर्टेंट हेस्पेरिडियम। चले अब इसका डिटेल में बात करते हैं कि एग्जाम में क्या-क्या प्रश्न पूछा गया। देखें, सबसे पहला जो पॉइंट है, जरा यहां पे हमें एक डिस्कस थोड़ा जूम कर लेता हूं इस स्लाइड को। देखें, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, लेदरी रिंड। लेदरी रिंड ये भी पूछा हुआ है किस फल का कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, विशेषता है। सर नहीं समझ में आया, आप क्या बोले हो, बिल्कुल नहीं आया होगा। अब आप समझे, लेदरी का मतलब होता है दोस्त चमड़ा, और रिंड का मतलब होता है एक्सोकार्प, लिखा है ना बाहरी वाली परत। अब ऐसे हिंदी में बोलूं, चमड़े के जैसा छिलका, चमड़े के जैसा क्या है? छिलका। ये नींबू में क्या है बताओ, ऊपर वाले छिलका है ना हिंदी वाले भाषा। अब सर समझ में आया कि कौन ऐसा फल है जिसको छूते हैं तो चिकनी एकदम चमड़े के जैसा लगे, उसका छिलका। ये देखो, तो ये क्या है? लेदरी रिंड, चमड़े के जैसा छिलका। और इस छिलका की मेन कैरेक्टर क्या है कि इसमें पाया जाता है तेलीय ग्रंथि। कौन सी ग्रंथि है दोस्त? तेलीय ग्रंथि, यानी कि oil gland. Important character, star लगा लेना, जेआरएफ तक का प्रश्न ये बहुत इंपॉर्टेंट। कौन ऐसा फल है जिसमें चमड़े के जैसा छिलका है और उसमें वाइल ग्लैंड्स पाया जाता है? जैसे बचपन में आप देखते होंगे कि कोई संतरा लिए और संतरा के छिलका लेके किसी डोकरे के आंख पे लगा देते थे ये, तो उससे ग्लैंड फूट कर वो ऐसे ऐसे और गाली देता रहता हो, तो 10-20 गाली तुझे टिका देगा। तो कौन सा ग्लैंड फूट जाते थे, ब्रेक हो जाता था, वाइली ग्लैंड इन पीट। मीजोकार्प की हमने बात किया तो ये हो गए इसके क्या, मीजोकार्प, सही है। इंडोकार्प यहां आपको दिखा चुका हूं, ये इंडोकार्प। अब आते हैं इसके ये जो भाग बन रहे हैं, ये भाग देखो, ये सेक्शन बहुत सारे भाग में बन रहे हैं, इसको कहते हैं locule, fill with juicy hair. ये जो लोक्यूल है, जितने लोकस है, ये जो भरा होता है दोस्त, ये किससे भरा हुआ है? ये भरा है जूस से। किससे भरा हुआ है? जूस से। ये आप देख रहे हो, ये एक्सोकार्प, और ये आपको दिखाया है एक सीड। क्या दिखाया? अब देखो, ये जो कैरेक्टर होते हैं, ये किसका कैरेक्टर है? ये कैरेक्टर है फल प्रकार किसका? हेस्पेरिडियम का।
समझ में आया? अब हेस्पेरिडियम का मतलब क्या समझोगे? जिसके स्किन कैसा होना चाहिए? लेदरी होना चाहिए, और उसके स्किन में क्या होना चाहिए? ऑयल ग्लैंड्स होना चाहिए, उसका लोक्यूल में डिवाइड होना चाहिए। इसी को बाद में हम अलग-अलग जब भाग में बट जाते हैं तो उसको बोलते हैं सेगमेंट। उस सेगमेंट में क्या होता है? जूस भरे होते हैं, ठीक है। और इस जूस की कड़वाहट जो होता है Lemon से याद रखोगे, लेमोलिन के कारण। किसके कारण? लेमोलिन के कारण। फल प्रकार क्या है दोस्त? हेस्पेरिडियम, ध्यान रखना। लेकिन जूस में कड़वाहट पूछा जाए तो लिमोलिन के कारण, Lemon से लेमोलिन। यहां लड़के क्या कंफ्यूज हो जाते हैं। अब आगे हम बात करते हैं। अब हमने बात किया होमोगेमी। होमो का मतलब क्या होता है? होमो का मतलब होता है सेम। होमोगेमी यानी दोनों युग्मक एक ही टाइप में परिपक्व हो रहे हैं, एक ही साथ, तो उसको बोलोगे होमोगेमी। जैसे नर और मादा एक साथ परिपक्व होना क्या कहलाता है? होमोगेमी। पोलीएम्ब्रियो, ये आम में पढ़ा चुका हूं अच्छे से, पाई जाती है किसमें? आम में, जामुन में, और दूसरा कौन हो गया? CITRUS में। ये तीनों में क्या पाया जाता है? पोली एम्ब्रियोनिक कंडीशन। पर याद कहां? अपवाद में है ताहती Lime, अब तो नाम सुना हुआ है, ताहती Lime, Pummilo, चकोतरा जिसको बोलते हो, सिट्रॉन, देखो नाम सुना हुआ है तो अच्छा लग रहा है पढ़ने में। इनमें से क्या पाया जाता है? मोनो एम्ब्रियोनिक। तो याद क्या रखेंगे? अपवाद से प्रश्न आते हैं, आपको भी पता है, जानते हो। ये बहुत डिटेल आप पढ़ रहे हो, बहुत ज्यादा, काफी अंदर पढ़ रहे हो। ताहती Lime, Pummilo और सिट्रॉन, इन तीन में पाया जाता है मोनो एम्ब्रियोनिक। लेकिन अगर कुछ नहीं पूछा जाए, एग्जाम में पूछा जाए कि CITRUS में क्या पाया जाता है, तो आंसर जाएगा क्या? बहुभ्रूणता, पोली एम्ब्रियोनिक। कुछ हैं जैसे CITRUS मैंने बात किया 30-31 क्रॉप है, फ्रूट क्रॉप, उसमें 2-3 में नहीं पाया जा रहा है, लेकिन जनरली क्या पाए जा रहे हैं? जनरली पाया जा रहा है क्या? बहुभ्रूणता यानी कि पोली एम्ब्रियोनिक। भारत को क्या कहते हैं? नींबू वर्गीयों का घर कहा जाता है, यानी भारत में नींबू का बहुत उत्पादन होता है, या कह सकते हैं कि नंबर 1 है नींबू में, यानी CITRUS प्रोडक्शन में। और विटामिन सी का ये क्या है? बहुत अच्छा स्रोत है, पहले भी बता चुका हूं। सबसे ज्यादा बारबेडस चेरी, उसके बाद आंवला, उसके बाद अमरूद और उसके बाद नींबू की बात करेंगे, ठीक है। नींबू वर्गीय फलों का वर्गीकरण स्टार लगा के सम्मानित कर ले, जेआरएफ लिख लेना 2012 का, Tanaka and Swang, important, Tanaka and Swang. और दो आपको वर्गीकरण याद रखना, अगर केला का वर्गीकरण पूछ लेता तो साइमन एंड सफार्ड, साइमन सेफार्ड, ये दो याद रखना। Simon Shepherd, Simon and Shepherd किसका है? केला का वर्गीकरण दिए थे। और नींबू का ये वर्गीकरण ना बहुत डिटेल पढ़ेंगे अपने, बाद में पढ़ेंगे, काफी एक लेक्चर में लूंगा सब साइंटिस्ट का नाम बताने के लिए, और सारे वैज्ञानिक उसमें आ जाएंगे, चाहे वो किसी भी वैज्ञानिक कहीं से रिलेटेड हो, फलों से सब्जियों से, मैं सारे वैज्ञानिक आपको एक दिन करवाऊंगा। नींबू वर्गीय फलों का अनुसंधान केंद्र अगर पूछा जाए रिसर्च, तो वो कहाँ है दोस्त? नागपुर में। और नागपुर कहाँ है? महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र में अगर बात करें तो अनार का भी एनआरसी है, नींबू का भी एनआरसी है, और ओनियन एंड गार्लिक का भी कहाँ है दोस्त? महाराष्ट्र में। तो ये ध्यान रखना महाराष्ट्र में। नींबू वर्गीय फल सूक्ष्म तत्व यानी माइक्रोन्यूट्रिएंट्स, इसको क्या बोलते हैं? Micronutrients, micronutrients loving plant, loving plant यानी कि माइक्रोन्यूट्रिएंट्स को चाहने वाले होते हैं, इनको प्यार है किससे? माइक्रोन्यूट्रिएंट्स का। अब फलों में जूस में कड़वाहट, ये जूस है, अब इस जूस में कड़वाहट किसके कारण होते हैं? लिमोलिन, मैंने बताया था ये गलत करोगे। तो जूस की बात करें तो जूस में Lemon जूस, Lemon जूस याद रखोगे, Lemon जूस, चलो Lemon जूस, तो Lemon जूस में लिमोलिन। लेकिन फल प्रकार पूछा जाए तो क्या था? हेस्पेरिडियम, हेस्पेरिडियम। और इसका मेजर कैरेक्टरिस्टिक क्या था हेस्पेरिडियम का? स्किन कैसा होना चाहिए? लेदरी होना चाहिए, और इसमें क्या होना चाहिए? ऑयल ग्लैंड पाया जाना चाहिए। सही बात है। तो ये हमने बात किया कि CITRUS जो ग्रुप होते हैं माइक्रोन्यूट्रिएंट लविंग होते हैं। फलों में क्या होता है? कड़वाहट होते हैं, किसके कारण? लिमोलिन के कारण। इसका रिसर्च कहाँ है दोस्त? महाराष्ट्र में है। इसका वर्गीकरण किसने किया था? टनाका एंड स्विंग ने किया था। केला का किसने किया था? साइमन और सेफार्ड ने किया। अब हम बात कर रहे हैं यहां से एक एक क्रॉप के बारे में, और सबसे पहला जो क्रॉप है वो क्या है? संतरा। ये क्या है दोस्त? संतरा। तो ये हम करेंगे आपके अगले लेक्चर में। तब तक के लिए आप देखते रहें अपने, सब्सक्राइब नहीं किया दोस्त तो अपने चैनल को सब्सक्राइब कर ले। इस तरह के वीडियो आपको हमेशा मिलते रहेंगे। जय हिंद, जय भारत।